विधान परिषद में आज सत्ता पक्ष के लिए उस समय असहज स्थिति हो गई जब सभापति को यह कहना पड़ा कि जो अधिकारी या मंत्री समय से जवाब नहीं देते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। हमारे साथ में इस समय Congress MLC दीपक सिंह हैं, जिनके सवाल के ऊपर ये पूरी कार्रवाई हुई, उन्हीं से जानते पूरा मामला। दीपक जी, क्या था पूरा मामला?
देखिए, विपक्ष की जिम्मेदारी बनती है, सरकार जब अहंकारी हो जाए, निरुत्तर हो जाए, जवाबदेह ना रहे, तो हम सरकार को चिताएं, सरकार से सवाल पूछें कि ये हमारे नियम हैं, ये हमारे अध्यादेश हैं, ये हमारे संविधान कहते हैं, ये शासनादेश कहते हैं, उसके प्रति सरकार उत्तर दे। सरकार भागती है क्योंकि सरकार जवाबदेह नहीं है। तो मैंने एक पहला प्रश्न लगाया था नियम 223 में, जिसमें मैंने कहा था कि मेरे कई सारे सवालों के जवाब नहीं मिले हैं, यूं कहें कि पूछे गए प्रश्नों के सापेक्ष में 10% जवाब मिले थे, जिसपे पीठ ने कड़े निर्देश दिए कि मंत्रियों को और अधिकारियों को कि आगे से कार्रवाई करें, अन्यथा जो सदन को अधिकार प्राप्त हैं उसके तहत तो मंत्रियों और अधिकारियों पर कार्रवाई करेगी। दूसरा प्रश्न था मेरा कार्यस्थगन का नियम 105 में, जिसमें कोविड से संबंधित था। सरकार ये कह के रही थी कि हमारे पास पर्याप्त सूचना नहीं है, सदन का अधिकार है, सदन जब चलता है तो अधिकारी सजग रहते हैं और समय पर जवाब देना उनकी जिम्मेदारी बनती है और हमारे नियम और कानून भी यही कहते हैं। चूंकि पीठ पहले निर्देश दे चुकी थी, दोबारा सरकार ने वही गैर जिम्मेदारापूर्ण जवाब दिया। पीठ ने बैठाते हुए सभापति ने आदेश किया कि जिन अधिकारियों ने यह कृत्य किया है, समय पर जवाब नहीं दिया है, उन्हें दंडित करें। तो दंड देने की व्यवस्था पीठ की तरफ से आई है। मैं धन्यवाद दूंगा व्यवस्था को, अपने संविधान को, संविधान के रचयिताओं को, जिन्होंने सदन को ऐसे अधिकार दिए हैं कि अगर पीठ ईमानदारी से कार्रवाई करने पर आ जाए तो सरकार बेबस हो जाती है, न्याय होता है और कार्रवाई होती है।
बात की जाती है कि विधान परिषद में भी अगर देखें तो बहुमत में सत्ता पक्ष है, इसके बावजूद कांग्रेस अकेले आप हैं और उसके बावजूद जिस तरह से सभापति ने निर्देश दिए, आप कैसे देखते हैं?
लोग कहते हैं सदन नियमों से और परंपराओं से चलता है, तो नियम है तो मैं नियम के तहत सवाल पूछता हूं। और उत्तर प्रदेश तो दुनिया के लिए उदाहरण है, हमारे देश का जो लोकतंत्र है। यहां पर एक केशव सिंह प्रकरण हुआ था, जो उत्तर प्रदेश के विधानमंडल ने डिस्ट्रिक्ट जज को, हाईकोर्ट के जज को पीठ पर तलब कर लिया था। यहीं पर एक प्रकरण हुआ था जौनपुर की, तब भारतीय जनता पार्टी की विधायक थी वो, आज राज्यसभा की सदस्य हैं। उनके एक मानमर्दन का सवाल उठा था, विशेषाधिकार का सवाल उठा था, जिसके संदर्भ में कोर्ट जो आदेश दिया था पीठ ने, सीजीएम कोर्ट ने स्टे कर दिया था। उन्होंने सीजीएम को तलब करने के आदेश दिए थे और कहा था कि भविष्य में अगर ऐसी कार्रवाई किसी कोर्ट द्वारा की गई तो हम एक्शन लेंगे। इतना पावरफुल संविधान हमारा है, तो हम अपने अधिकार को जानते हैं, हम अपने अधिकारों के तहत सवाल पूछते हैं, जिसके तहत ये कार्रवाई होती है और पीठ के सभापति के निर्देश आते हैं।
एक आखिरी सवाल, आपके पास आरटीआई से जानकारी थी जो आपने सभापति तक दी, लेकिन नेता सदन के पास नहीं थी। क्या लगता है यहाँ पर लापरवाही लगती है, जानबूझकर जानकारी देने से बचते हैं लोग?
जो मैंने कार्यस्थगन पे सवाल पूछा था, पूरा प्रदेश सुनकर सरकार पर हंसेगा।
एक व्यक्ति की मौत होती है, आरटीपीसीआर की रिपोर्ट है, अस्पताल कह रहा है कि इनकी कोविड से मृत्यु हुई है, आरटीआई में रिपोर्ट में आ गया कि हाँ इनकी कोविड से मृत्यु हुई है, लेकिन सरकार कहती है हम मुआवजा नहीं देंगे क्योंकि जिंदा है वो। तो ये सरकार कितनी गैर जिम्मेदार है, ये बात हम जन जन तक पहुंचाएंगे। हम जाएंगे, लोगों से बताएंगे सरकार आपके लिए कर क्या रही। जब चुनाव होते हैं तो सरकार कहती है आ गले लग जा, जब चुनाव बीत जाते हैं तब ऐसे ऐसे आदेश आते हैं कि हम आपके होते हैं कौन, इनसे पूछेंगे हम आप कौन होते हैं। ये प्रदेश की जनता जनार्दन होती है, सरकारें अगर बनाती भी है तो सरकारें बिगाड़ती भी है।
तो ये थे हमारे साथ में दीपक सिंह और आज देखने को मिला कि किस तरह से भले ही संख्या बल में कमी रही हो कांग्रेस के, लेकिन जिस तरह से वहां पर सवाल उठाए गए उसके बाद सभापति का कड़ा रुख देखने को मिला है सत्ता पक्ष के खिलाफ। कैमरा सहयोगी हरिओम को लेकर शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।